Hi दोस्तों, welcome to my another video. आज इस वीडियो में आपके लिए 21 neet previous year questions लाया हूँ। इससे पहले 116 क्वेश्चंस को देखने के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट में जा सकते हो और वहाँ पे क्वेश्चंस को देख सकते हो। इस वीडियो के अंदर हम biological classification chapter second class eleventh के लास्ट 21 क्वेश्चंस को करने वाले हैं। 21 क्वेश्चंस इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे और, और इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो इस चैप्टर के अंदर केवल 21 क्वेश्चंस ऐसे रह गए हैं जो हमने कवर नहीं किए हैं, जो कि पिछले नीट के क्वेश्चंस पेपर में हमें देखने को मिले हैं। तो आइए अब क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका इस वीडियो का, which statement is wrong for viruses. तो आपको इस वीडियो के अंदर Viruses, लाइकन और prions से क्वेश्चंस हमें देखने को मिलेंगे, वायरॉइड वगैरह से। तो आपका जो Viruses है, Viruses के लिए कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, तो देखते हैं हम। सबसे पहले ऑल आर पैरासाइट्स। तो Viruses जो होते हैं वो सभी पैरासाइट्स होते हैं, बिल्कुल सही बात है। वायरस जब, जब तक एक नॉन लिविंग थिंग्स पे पड़े हुए हैं तब तक तो वो नॉन लिविंग है। जैसे ही वो किसी होस्ट के ऊपर आते हैं या फिर लिविंग सेल के ऊपर आते हैं तो वहाँ पे वो लिविंग ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं, वो लिविंग फॉर्म में हो जाते हैं और वो पैरासाइट की फॉर्म में रहते हैं। तो इसलिए जितने भी वायरस होते हैं वो सारे कैसे होते हैं, पैरासाइट होते हैं। बी ऑप्शन है आपका all of them have helical symmetry. क्या सभी के पास में हेलिकल सिमेट्री होती है? इससे पहले आगे के ऑप्शंस को डिस्कस करते हैं। पहले they have ability to synthesize nucleic acid and proteins. इनके पास में न्यूक्लिक एसिड बनाने की एबिलिटी होती है और इनके पास में प्रोटीन बनाने की एबिलिटी होती है, ये भी बात सही है। नेक्स्ट है आपका antibiotic have no effect on them. ये वायरस जो होते हैं एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होते हैं, क्योंकि इनके पास में एक अलग से एक <clears throat> DNA होता है, जिसे हम प्लाज्मिड डीएनए बोलते हैं, जो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होता है। तो यहाँ से जो आपका इस क्वेश्चन के अंदर आपको रॉन्ग पूछा हुआ है, तो आपका ए वाला वायरस के लिए सही स्टेटमेंट है, सी वाला वायरस के लिए सही स्टेटमेंट है, डी वाला वायरस के लिए सही स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे जो वायरस के लिए जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो है ऑप्शन बी। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी, क्योंकि वायरस के पास में हेलिकल सिमेट्री ही नहीं होती, केवल यहाँ पे सभी वायरस के लिए बोला हुआ है, कुछ वायरस के लिए बोलता तो सही होता, क्योंकि वायरस के पास वायरस रोम, रोम्बस शेप का भी होता है, वायरस सर्कुलर शेप का भी होता है, वायरस राउंड शेप का भी होता है, वायरस अलग-अलग शेप में हमें वायरस देखने को मिलता है। तो इसलिए केवल इनकी जो सिमेट्री होती है वो हेलिकल सिमेट्री नहीं होती है। तो वायरस की सिमेट्री हमें तीन टाइप की सिमेट्री हमें देखने को मिलती है, क्यूबॉइडल भी सिमेट्री इनके पास में होती है।
इसके बाद है आपका next question, which one single organism और pair of organism is correct, is correctly assigned to its और there named taxonomic group. तो आपको सिंगल ऑर्गेनिज्म देखना है, उसके पेयर के, उसके साथ पेयर वाला ऑर्गेनिज्म भी देखना है और ये देखना है कि वो उस टैक्सोनॉमिक ग्रुप या फिर टैक्सोनॉमिक कैटेगरी से रिलेटेड करते हैं या नहीं करते हैं। तो चलिए ऑप्शन ए आपका पैरामीशियम एंड प्लाज्मोडियम। जो पैरामीशियम होता है, प्लाज्मोडियम होता है, दोनों सेम किंगडम में बिलोंग करते हैं, ये बिल्कुल सही बात है। बट वहाँ पे पेनिसिलम, यहाँ पे कोई किंगडम नहीं है, तो पेनिसिलम किसी किंगडम का नाम नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ से गलत है। तो पैरामीशियम और प्लाज्मोडियम जो होते हैं वो दोनों किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर आते हैं। नेक्स्ट है आपका lichen is a composite organism formed of the symbiotic association of an algae and a protozoans. तो लाइकन जो होते हैं, लाइकन आपके एक कंपोजाइट ऑर्गेनिज्म है, मतलब कि एक मिक्स ऑर्गेनिज्म है जो कि सिम्बायोटिक एसोसिएशन करता है, जिसके अंदर सिम्बायोटिक एसोसिएशन में एल्गी होती है और उसके साथ में प्रोटोजोअन्स होता है। तो ये ऑप्शन भी आपका गलत है। एल्गी के साथ में लाइकन के अंदर फंगी होती है, ना कि प्रोटोजोअन्स। इसके बाद है आपका next option C, yeast are used in making bread and beer for a fungus. जो यीस्ट होता है आपका, उससे ब्रेड भी बनता है, उससे बियर भी बनाई जाती है। तो यहाँ पे यीस्ट की बात की, यीस्ट दोनों काम कर रहा है और यीस्ट क्या है, एक फंगस है। तो यहाँ से ये ऑप्शन आपका सही है। इसके बाद पहले एक बार अगला ऑप्शन और रीड कर लेते हैं। Nostoc and Anabaena are example of Protista. Nostoc और एनाबीना जो दोनों एग्जाम्पल है, ये साइनोबैक्टीरिया के एग्जाम्पल है और साइनोबैक्टीरिया आपका किंगडम मोनेरा के अंदर आता है, ना कि किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर। तो यहाँ से ये भी ऑप्शन गलत है। तो यहाँ पे एक सौ अठारहवां जो क्वेश्चन है, इसका जो ऑन, अ, ऑप्शन सही है वो ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट है आपका next question, virus envelope is known as. Virus की जो एनवेलप होती है उसे हम किस नाम से जानते हैं? वायरस की जो एनवेलप होती है उसे किस नाम से जानते हैं? कैप्सिड नाम से जानते हैं, या फिर वायरे, वायरियन के नाम से जानते हैं, न्यूक्लियोप्रोटीन के नाम से जानते हैं, कोर के नाम से जानते हैं। तो वायरस के ऊपर जो एनवेलप होती है, वायरस के ऊपर एनवेलप प्रोटीन कोट की होती है और उस प्रोटीन कोट को हम जो नाम देते हैं उसे कैप्सिड नाम देते हैं। तो इसलिए आपका यहाँ से जो ऑप्शन है वो ए सही है। ना उसको वायरन नाम देंगे, ना कोर नाम देंगे, ना उसे हम न्यूक्लियोप्रोटीन नाम देंगे, उसको जो नाम देंगे हम वो कैप्सिड नाम देंगे। तो 119 का जो आपका ऑप्शन है वो ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 120, given below the diagram of bacteriophage. तो आपको बैक्टीरियोफेज का ये डायग्राम दिया हुआ है, इस डायग्राम में ए बी सी और डी आपको करेक्ट बताने हैं। तो देखिए इसका यहाँ पे आपको ए बी सी करेक्ट बताने हैं। तो ए जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो ए किस, ए हेड वाला पोर्शन है इसका, तो आपका सी के अंदर ए हेड वाला दिखाई दे रहा हमें, और जो बी है आपका ये आपका सीथ वाला पोर्शन है, तो सी ऑप्शन के अंदर ये सीथ वाला पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट है आपका जो सी है, सी जो दिखाई दे रहा है हमारा, ये कॉलर पे दिखाई दे रहा है और आपके जो डी हैं वो टेल फाइबर्स हैं। तो इसका जो ऑप्शन जो मैच कर रहा है आपका ऑप्शन थ्री मैच कर रहा है, ऑप्शन सी है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन सी। तो ये ए ए जो डोनेट ए जो डिनोट कर रहा है वो हेड को कर रहा है, बी जो कर रहा है वो सीट को कर रहा है, सी जो कर रहा है वो कॉलर को कर रहा है और डी आपका टेल फाइबर्स को कर रहा है। ये बैक्टीरियोफेज का डायग्राम है आपका, ये इसके पार्ट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो आप देख रहे हो सारे क्वेश्चंस जो हैं हमारे, सारे क्वेश्चंस नीट प्रीवियस ईयर से आए हुए हैं। ये क्वेश्चन आपका जो बैक्टीरियोफेज वाला मेंस 2010 में आया हुआ है, इसके बाद में 121वां क्वेश्चन 2009 में आया हुआ है। मैंने सारे क्वेश्चंस मेंशन किए हुए हैं, जितने भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे सारे क्वेश्चंस जब से नीट स्टार्ट हुआ है अब तक के सारे क्वेश्चंस टॉपिक वाइज मैं आपको कवर करा रहा हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 121वां क्वेश्चन है, टी ओ डाइनियर डिस्कवर्ड है। टी ओ डाइनियर ने क्या डिस्कवर किया? तो हमने पहले ही पढ़ा हुआ है, टी ओ डाइनियर ने प्रायोन्स को डिस्कवर किया हुआ है और हमें देखना है प्रायोन्स के अंदर कौन सी प्रॉपर्टी हमें शो होती है। तो आप एक बार अपना ऑप्शन चूज कीजिए, आप पहले से ही नोट और पेन लेके बैठिए ताकि आप अपने क्वेश्चंस को देख सकें कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं। तो यहाँ पे देखिए जो टी ओ डाइनियर ने डिस्कवर किया प्रायोन्स को, और प्रायोन्स के अंदर क्या होता है, फ्री इन्फेक्शियस डीएनए होता है। तो प्रायोन्स के अंदर सबसे पहले डीएनए नहीं होता उनके पास में, ठीक है। तो दूसरा है आपका बैक्टीरियोफेज, इसने बैक्टीरियोफेज को डिस्कवर किया, तो बैक्टीरियोफेज को भी इसने डिस्कवर नहीं किया, वो मैंने पहले ही बता दिया आपको, प्रायोन्स को डिस्कवर किया है। प्रायोन्स के अंदर इन्फेक्शियस प्रोटीन होती है, प्रायोन्स के अंदर कोई भी प्रोटीन नहीं होती है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। प्रायोन्स के अंदर केवल केवल आरएनए होता है और वो भी सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होता है और वो भी फ्री होता है और वो क्या करवाता है, इन्फेक्शन करवाता है। तो वो आपका इन्फेक्शन करवाने का काम करवाता है। तो ये जो टी ओ डाइनियर ने डिस्कवर किया था वो आपको प्रायोन्स को किया था, तो प्रायोन्स के अंदर फ्री इन्फेक्शियस आरएनए होता है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन 122वां question, there exist a close association between the algae and fungus within a lichens the fungus. तो जो आपको यहाँ पे देख रहे हो जो क्लोज एसोसिएशन होती है एल्गा और फंगी के बीच में, उसे हम लाइकन बोलते हैं। तो यहाँ पे उनके बारे में आपको ऑप्शन दिए हो तो वो क्या काम करते हैं देखते हैं हम। Option A provide protection encourage and absorption for algae, क्या वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं एल्गी के लिए, एनकरेज प्रोवाइड करती है फंगी एल्गी के लिए और एब्जॉर्प्शन देती है एल्गी के लिए। तो आपका यहाँ से ये ऑप्शन सही है और बाकी के ऑप्शंस को पढ़ते हैं एक बार। प्रोवाइड फूड फॉर एल्गी, तो यहाँ से ऑप्शन गलत है, जबकि एल्गी जो होती है, एल्गा जो होता है वो खुद फूड बना के देता है किसके लिए, फंगी के लिए। नेक्स्ट है आपका फिक्सेस द एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, वो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को भी फिक्स करने का काम नहीं करेगा, उसके लिए ऑक्सीजन को भी रिलीज नहीं करेगा। तो यहाँ पे केवल केवल जो एल्गी का जो काम है यहाँ पे एल्गी के लिए, सॉरी, एल्गी के लिए जो फंगस का काम है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है, उसे एनकरेज प्रोवाइड करवाता है और उसके लिए एब्जॉर्प्शन करता है। वाटर का एब्जॉर्प्शन करेगा, उसे शेल्टर प्रोवाइड करवाएगा, उसके लिए मिनरल्स या फिर न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करके उसे एल्गी के अंदर ट्रांसफ़र करेगा। और एल्गी क्या काम करेगा, एल्गी वहाँ पे भोजन बनाने का काम करेगा, क्योंकि एल्गी के पास में क्या होते हैं, क्लोरोफिल होता है, वो क्लोरोफिल के अंदर भोजन बनाने का काम करेगा सनलाइट को एब्जॉर्ब करके। तो आपका यहाँ से जो 122 का क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन ए सही है। इसके बाद है आपका 123वां question, which of the following statement is not true for retrovirus. तो रेट्रोवायरस के लिए कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, तो यहाँ पे हमें देखना सबसे पहला ऑप्शन है आपका <clears throat> DNA is not present in any stage in life cycle of retrovirus. तो रेट्रोवायरस के अंदर डीएनए किसी भी स्टेज में लाइफ साइकिल में प्रेजेंट नहीं होता, तो यहाँ पे हमें वो बताना जो ट्रू नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम बात करेंगे सबसे पहले इनसे आगे, तो जो डीएनए होता है सबसे पहले रेट्रोवायरस की लाइफ साइकिल के अंदर प्रेजेंट होता है, नॉट प्रेजेंट नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे नॉट ट्रू पूछा है, तो यहाँ पे जो गलत है वो ऑप्शन ए गलत है, इसलिए इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए सही है। तो मैं आपको फिर भी सारे ऑप्शंस को क्लियर एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि देखो यहाँ पे जो रेट्रोवायरस है, रेट्रोवायरस क्या काम करता है, रेट्रोवायरस जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर जाएगा, हमारी बॉडी को इन्फेक्शन फैलाएगा, तो रेट्रोवायरस अपने आरएनए को <clears throat> रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम से चेंज करके डीएनए में कन्वर्ट करेगा, डीएनए में कन्वर्ट कर देगा, वहाँ से ट्रांसक्रिप्ट कर देगा डीएनए में। तो उसकी लाइफ साइकिल के अंदर डीएनए प्रेजेंट हुआ ना, तो यहाँ पे नॉट प्रेजेंट दे रखा है, इसलिए आपका यहाँ से नॉट ट्रू है जो वो ये है। यहाँ पे क्वेश्चन में नॉट ट्रू पूछा, इसलिए इसका ऑप्शन का आंसर ए है। इसके बाद में और ऑप्शंस को पढ़ते हैं हम। Retrovirus carry gene for RNA dependent DNA polymerase. Retrovirus के पास में जीन होता है जो आरएनए डिपेंडेंट, आरएनए के ऊपर डिपेंड करते हैं डीएनए बनाने वाले, तो बिल्कुल सही है। जब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम करेगा, जब आरएनए से डीएनए बनेगा, तो वहाँ पे क्या हो रहा है भाई, आरएनए डिपेंडेंट मतलब आरएनए के ऊपर डिपेंड करना और डीएनए पॉलीमरेज वहाँ से डीएनए बनाना, तो जो आरएनए के ऊपर डिपेंड करना डीएनए बनाने वाले जीन इसके पास में होते हैं, तो ये सही था। यहाँ पे नॉट ट्रू पूछा था, इसलिए आपका ऑप्शन ए सही है वहाँ से। इसके बाद मैं आपको दो ऑप्शंस और जो सी और डी ऑप्शंस है उनको भी एक्सप्लेन करता हूँ। आपको यहाँ से the genetic material in mature retrovirus is RNA, तो रेट, जो मेट्रो, मैच्योर रेट्रोवायरस होता है उसके पास में जेनेटिक मटेरियल आरएनए है, बिल्कुल सही है, उसके पास में नॉर्मल जेनेटिक मटेरियल जो होता है वो आरएनए होता है। इसके बाद आपका option D, retroviruses are causative agent for certain kind of cancer in man. जो रेट्रोवायरस होता है वो कुछ टाइप के कैंसर मैन के अंदर फैलाता है, बिल्कुल सही ऑप्शन है ये भी यहाँ से। तो वहाँ पे जो इनकरेक्ट पूछा था और मैंने आपको बता दिया, ऑप्शन इसका ए सही था क्योंकि तीन स्टेटमेंट बी, सी और डी वाली गलत थी। सॉरी, बी, सी और डी वाली स्टेटमेंट सही है, पहली वाली स्टेटमेंट गलत थी, इसलिए यहाँ पे रॉन्ग पूछा और आपका आंसर जो है वो ए सही है। तो यहाँ से जो ये क्वेश्चन आपका 2004 के अंदर आया हुआ है। इसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 124। तो <clears throat> viruses are viruses that infect bacteria multiply the cause their lysis are called. जो Viruses होते हैं वो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं, बैक्टीरिया के अंदर जाकर के मल्टीप्लाई करते हैं। इसका कारण क्या है? वो लाइसिस करते हैं। लाइसिस, लाइसिस का मतलब होता है बैक्टीरिया की सेल वॉल को रप्चर कर देना। जब तक बैक्टीरिया के अंदर वो इन्फेक्ट कैसे करेगा, सबसे पहले बैक्टीरिया की सेल वॉल को रप्चर करेगा, और बैक्टीरिया की सेल वॉल को रप्चर करने के लिए हमें देखना है उसे हम क्या बोलेंगे जब बैक्टीरिया की सेल वॉल रप्चर होगी तो, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपका 2004 के अंदर आया हुआ है। तो यहाँ पे देखेंगे हम लाइजोजाइम्स बोलेंगे उसे, लाइपोलाइटिक बोलेंगे या फिर लाइजोजेनिक बोलेंगे या फिर लाइटोलाइटिक बोलेंगे। तो इसका जो यहाँ से जो ऑप्शन सही है वो ऑप्शन सी सही है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम लाइटिक बोलते हैं। जब वायरस के अंदर, वायरस जो होता है बैक्टीरिया के अंदर इन्फेक्ट करके उसे मल्टीप्लाई करता है, इसका कारण क्या बनता है, लाइजिंग करता है, वो उसकी सेल वॉल को रप्चर करके अंदर जाता है। तो सेल वॉल को रप्चर करने को हम क्या बोलेंगे, लाइटिक, इस प्रोसेस को। इसके बाद है आपका lichens as are well known combination of alga and fungus. तो लाइकन जो होता है वो एल्गी और फंगी का मिलकर के बना हुआ है, दोनों का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। वेयर फंगी है, जबकि फंगी जो है, फंगी का क्या रिलेशनशिप है, a saprophytic relationship with the alga, उसके पास में सेप्रोफाइटिक है, ऐसा कुछ नहीं है, फंगी भी तो अपना काम करती है। एपीफाइटिक रिलेशनशिप, एपीफाइटिक रिलेशनशिप भी नहीं है। पैरासिटिक, फंगी कोई पैरासिटिक होती है उसके ऊपर नहीं है, ये भी। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, बिल्कुल सही है। यहाँ से सिम्बायोटिक का मतलब दोनों एक दूसरे की हेल्प करते हैं, दोनों एक दूसरे के साथ में काम करते हैं। ये भी क्वेश्चन आपका 2004 के अंदर आया हुआ है। तो यहाँ से जो लाइकन जो है, लाइकन सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहता है एल्गी के साथ में, इसलिए 125 का जो आंसर है वो आपका ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 126वां, which one of the following statement about viruses is correct. तो आपको यहाँ से देखनी है Viruses के लिए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन है आपका, एक बार आप यहाँ पे ऑप्शंस को पढ़ के देख सकते हो कि कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट है। चलो देखिए मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपका। Viruses possess their own metabolic system, तो आपको यहाँ पे करेक्ट देखना है। जबकि Viruses के पास में कोई भी मेटाबॉलिक सिस्टम नहीं पाया जाता, उनकी बॉडी के अंदर कोई भी अंदर अंदर केमिकल काम नहीं होगा, ठीक है। मतलब वो मेटाबॉलिक कोई ब्रेकडाउन एक्टिविटी वगैरह ऐसा कुछ काम नहीं करवाएँगे अपनी बॉडी के अंदर। तो वायरस के पास में कोई भी मेटाबॉलिक सिस्टम नहीं होता है। सेकंड है आपका यहाँ से ऑप्शन ए गलत हो गया। All viruses contain both R N A and D N A, सभी वायरस के पास में आर एन ए और डी एन ए होता है, ये भी ऑप्शन गलत है, क्योंकि वायरस के पास में या तो आर एन ए आपको देखने को मिलेगा या फिर केवल डी एन ए आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है आपका viruses are obligate parasites, viruses जो होते हैं वो पैरासाइट होते हैं, तो यहाँ से ये ऑप्शन आपका सही है बिल्कुल, वायरस जो होते हैं वो पैरासाइट होते हैं। इससे अगले वाले ऑप्शन को एक बार और देखते हैं। Nucleic acid of virus is known as capsid, जो न्यूक्लिक एसिड होता है वो वायरस का कैप्सिड होता है क्या? नहीं, वायरस के अंदर जो प्रोटीन कोट जो होती है उसे हम कैप्सिड बोलते हैं, न्यूक्लिक एसिड को कैप्सिड नहीं नाम देते हैं हम। तो यहाँ से ऑप्शन केवल सी सही है आपका, वायरस जो होते हैं वो पैरासाइट फॉर्म में रहते हैं। नेक्स्ट है आपका एक सौ सत्ताईसवां question, tobacco mosaic virus is a tubular filament of size. जो टेबेको मोसेस वायरस होता है वो ट्यूबुलर फिलामेंट में होता है। उसके साइज की बात करेंगे तो उसका साइज जो होता है वो देखिए आपका option A B C D कौन सा सही है, तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ ऑप्शन यहाँ से सी सही है। उसका जो साइज होता है टोबैको मोसेस वायरस का ट्यूबुलर फिलामेंट का वो 300 मल्टीप्लाई में 20 नैनोमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक सौ अट्ठाईसवां क्वेश्चन, और आपका जो एक सौ सत्ताईसवां क्वेश्चन है वो 2003 के अंदर आया हुआ है। इसके बाद है आपका एक सौ अट्ठाईसवां क्वेश्चन, एक सौ अट्ठाईसवां क्वेश्चन आपका ये भी 2003 के अंदर आया हुआ है। तो इसको देखिए, viruses are no more alive than isolate chromosome because, viruses जो होते हैं वो नो मोर एलाइव, वो ज़्यादा मतलब एलाइव नहीं है। क्यों नहीं है ज़्यादा एलाइव? लाइव नहीं है, वो जीवित नहीं है। और उनके अगर क्रोमोजोम को देखेंगे, क्रोमोजोम जब उनमें से आइसोलेट करते हैं क्योंकि तो उनका क्रोमोजोम आइसोलेट होता है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। They require both D R N A and D N A, उनको क्रोमोजोम को आइसोलेट होने के लिए, उनको जीवित होने के लिए, दोनों चीज़ के लिए, दोनों को क्या उनको आर एन ए और डी एन ए की आवश्यकता होती, ज़रूरत होती है? तो यहाँ से ये ऑप्शन इनकरेक्ट है। नेक्स्ट है आपका they both need food molecules, क्या इनको फूड मॉलिक्यूल्स की नीड होती है? ये भी ऑप्शन आपका गलत है। They both require oxygen for respiration, इनको ऑक्सीजन की जरूरत होती है रेस्पिरेशन के लिए, ये भी आपका ऑप्शन गलत है, क्योंकि इनके अंदर कोई भी मेटाबॉलिक काम नहीं हो रहा है। जब इनके अंदर मेटाबॉलिक काम नहीं हो रहा है तो इनके अंदर फूड की और रेस्पिरेशन की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका both require the environment of a cell to replicate, ये बिल्कुल यहाँ से ऑप्शन सही है। इनको इन यहाँ पे क्रोमोजोम को आइसोलेट होने के लिए इनके को और इनको जीव, जीवित होने के लिए क्या चाहिए, इनको रेप्लिकेट होने के लिए एक सेल चाहिए। तो इनको होस्ट सेल, जब जैसे ही ये होस्ट सेल के अंदर जाते हैं तो ये अपने क्रोमोजोम को क्या करते हैं, उस सेल के अंदर ट्रांसफ़र करते हैं ताकि और वहाँ से रेप्लिकेट कराने का काम करते हैं। तो यहाँ से 128 का ऑप्शन डी सही है और ये क्वेश्चन जो आपका 2003 के अंदर आया हुआ है। नेक्स्ट है आपका 129 क्वेश्चन, Cauliflower mosaic virus contain, तो कॉलीफ्लावर मोसेसिक वायरस के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है? तो उसके अंदर सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होता है या फिर डबल स्ट्रैंड आरएनए होता है या फिर डबल स्ट्रैंड डीएनए या फिर सिंगल स्ट्रैंड डीएनए। तो आपका जो कॉलीफ्लावर जो होता है उसके पास में आपका double stranded RNA, double sorry option C सही है, यहाँ से डबल स्टैंडर्ड डीएनए हमें देखने को मिलता है। तो कॉलीफ्लावर मोसेसिक वायरस के अंदर डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है और ये क्वेश्चन आपका 2001 के अंदर आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 130वां क्वेश्चन, Viruses पोजेस, Viruses जो Viruses में पाया जाता है तो Viruses में क्या होता है? Ribosome to synthesis protein, ribosome होता है प्रोटीन को सिंथेसिस करने के लिए, प्रोटीन बनाने के लिए। तो सबसे पहले बात करेंगे वायरस के पास में ना तो माइटोकॉन्ड्रिया, ना लाइसोसोम, ना राइबोसोम, ना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये कुछ भी नहीं होते हैं वायरस के पास में, ठीक है। तो आपका नेक्स्ट है ऑप्शन, तो यहाँ से ऑप्शन बिल्कुल गलत हो गया ए वाला। नेक्स्ट है आपका organelles for its vital mechanism, इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करने के लिए, वाइटल का मतलब इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म करने के लिए ऑर्गेनलीज होती हैं। तो मैंने अभी बताया आपको इनके पास में कोई भी ऑर्गेनलीज नहीं होती है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका, नेक्स्ट ऑप्शन है आपका सी ऑप्शन, आइदर डीएनए और आरएनए, क्या इनके पास में या तो डीएनए होता है या आरएनए होता है? तो यहाँ से ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो वायरसेस के पास में या तो डीएनए हमें देखने को मिलेगा या उसके पास में आरएनए हमें देखने को मिलेगा। तो ये क्वेश्चन आपका उन्नीस सौ सत्तानवे में आया हुआ था। तो मैंने सारे क्वेश्चंस जो आपके वो सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर है, जब से नीट स्टार्ट हुआ है एग्जाम तब से लेकर के और 2020 पेपर तक के आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। 2021 वाला पेपर स्पेशल अलग से मैं कवर करूंगा। नेक्स्ट है आपका 131, most of the lichen consist of. तो जो मोस्ट लाइकन होती है उसके अंदर क्या-क्या हमें देखने को मिलती है? तो आप पता है, आपको पता है कि लाइकन के अंदर आपको एल्गी देखने को मिलेगी और लाइकन के अंदर आपको फंगी देखने को मिलेगी। अब वो एल्गी कौन से टाइप की होती है उसके अंदर और वो फंगी कौन से टाइप की होती है उसके अंदर। तो यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले आपका option A, green algae and ascomycetes. तो यहाँ से <clears throat> आगे वाले ऑप्शंस को पहले पढ़ लेते हैं। ब्राउन एल्गी, तो ब्राउन एल्गी तो उसके अंदर बिल्कुल नहीं मिलेगी क्योंकि हमने पढ़ा है कि उनके पास में क्लोरोफिल पिगमेंट होते हैं। दूसरा आपका blue green algae, blue green algae आपका साइनोबैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया इसके अंदर नहीं है। <clears throat> नेक्स्ट है आपका रेड एल्गी, रेड एल्गी भी नहीं होता है, रेड एल्गी के पास में भी क्लोरोफिल पिगमेंट नहीं है। तो यहाँ पे जो ग्रीन एल्गी और एस्कोमाइसीट्स जो है, एस्कोमाइसीट्स टाइप की फंगी हमें देखने को मिलेगी, राइबोजियम वगैरह, राइजोबियम वगैरह, और आपका ग्रीन एल्गी, इन दोनों का जो एसोसिएशन है उसे हम लाइकन के नाम से जानते हैं। तो यहाँ से 131 का ऑप्शन ए सही है और ये क्वेश्चन आपका 1997 के अंदर आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 132वां, what is the genetic material in influenza viruses. जो इन्फ्लुएंजा वायरस होते हैं उनके अंदर कौन सा जेनेटिक मटेरियल होता है आपका? तो यहाँ पे देखिए इन्फ्लुएंजा वायरस के अंदर डबल हेलिकल डीएनए होता है या फिर आरएनए होता है या फिर सिंगल हेलिकल डीएनए होता है या फिर नॉन ऑफ these है। उन्नीस सौ छियानवे में ये क्वेश्चन आया था। तो आपका जो यहाँ से जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन बी सही है। जो <clears throat> इन्फ्लुएंजा Viruses जो होते हैं उनके अंदर जेनेटिक मटेरियल आरएनए हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट है आपका एक सौ तैंतीसवां question, which one of the following, तो आपको निम्नलिखित में से देखनी है कौन सी स्टेटमेंट राइट लाइकन के लिए रॉन्ग है। तो देखिए आप एक बार यहाँ से गैस कर सकते हैं कि आपका कौन सा आंसर है। तो लाइकन के लिए कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है? दीज ग्रो वेरी रैपिडली, ये बहुत जल्दी रैपिडली ग्रो करते हैं, two, two centimetre per day. क्या ऐसा है? पहले एक बार और ऑप्शंस को चेक कर लेते हैं हम। वैसे आपका यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट मुझे यही लग रहा है। इसके बाद आपका they show fungal and algal symbiotic relationship, इनके पास में फंगी और एल्गी का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, तो ये तो स्टेटमेंट सही है, तो ये तो आपका इसका आंसर नहीं हुआ। नेक्स्ट है आपका some of its species are eaten by reindeers, कुछ स्पीसीज इनको खाती हैं, तो ये भी सही है आपका स्टेटमेंट, उनको कुछ स्पीसीज खाती हैं। नेक्स्ट है आपका दीज आर पॉल्यूशन इंडिकेटर, ये पॉल्यूशन के इंडिकेटर हैं, ये भी स्टेटमेंट आपकी सही है, क्योंकि जहाँ पे पॉल्यूशन ज़्यादा क्रिएट होता है, जहाँ पे सल्फर वगैरह सल्फर डाइऑक्साइड हमें देखने को मिलती है, तो वहाँ पे ये ग्रो नहीं होते हैं, तो उससे हमें पता चलता है कि लाइकन जो है पॉल्यूशन के इंडिकेटर हैं। तो यहाँ से जो आपका जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो ऑप्शन ए है, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। ये जो होते हैं ये ग्रो रैप इतनी रैपिडली ग्रो नहीं करते हैं, ये केवल ग्रो करते हैं एक वर्ष के अंदर, ये एक ईयर में ये जीरो पॉइंट पाँच मिलीमीटर से लेकर के जी पाँच सौ मिलीमीटर तक एक ईयर के अंदर ये ग्रो कर सकते हैं। इतना जल्दी ग्रो नहीं करेंगे कि एक दिन के अंदर ही दो सेंटीमीटर बढ़ जाएँ। नेक्स्ट है आपका द टेल्ड बैक्टीरियोफेज आर, तो जो टेल्ड बैक्टीरियोफेज, जो बैक्टीरियोफेज के अंदर टेल जो होती है वो क्या वर्क कराती है? तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका motile on surface of bacteria, वो बैक्टीरिया की सरफेस पर मोटाइल होती है। सेकंड ऑप्शन है आपका नॉन मोटाइल, तो नॉन मोटाइल तो वो है ही नहीं भाई, बैक्टीरियोफेज के अंदर वो मोटाइल तो काम करवा रहा है। दूसरा motile on surface of plant leaves, ऐसा कुछ नहीं, वो प्लांट लीव्स के ऊपर थोड़ी जाता है बैक्टीरियोफेज। नेक्स्ट है आपका actively motile on in water, water के अंदर भी एक्टिवली मोटाइल नहीं होता, तो वो केवल जो मोटाइल होता है आपका वो बैक्टीरिया की सरफेस पर मोटाइल होता है। तो यहाँ से आपका 134 का ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 135वां, tobacco mosaic virus genes are, tobacco जो मोसेसिस वायरस होते हैं उनके अंदर आपको किस टाइप का जीन हमें देखने को मिलता है? तो सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है, या फिर डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, या फिर प्रोटीनियस होता है, या फिर डबल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। तो जो टीएमवी होते हैं उनके अंदर जो जीन होते हैं उनके अंदर आपको सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए हमें देखने को मिलेगा। टोबैको मोसेसिस वायरस के अंदर सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है।
नेक्स्ट है आपका एक सौ छत्तीसवां question, organisms which are indicator of S O two pollution. तो पॉल्यूशन के जो इंडिकेटर होते हैं अभी आपको समझाया था वो कौन सा है, तो यहाँ से आप बिल्कुल इसका आंसर बता सकते हो। जो ऑप्शन बी है, जो लाइकन्स हैं वो सल्फर डाइऑक्साइड के पॉल्यूशन के इंडिकेटर होते हैं। तो जो सल्फर डाइऑक्साइड पॉल्यूशन के इंडिकेटर हैं वो कौन है आपके, लाइकन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, lichens indicate S O two pollution because they. Lichens जो हैं आपके वो सल्फर डाइऑक्साइड के पॉल्यूशन इंडिकेटर हैं, क्यों है वो? देखिए, क्योंकि ये क्या करते हैं, option A show association between algae and fungi. भाई लाइकन के पास में एल्गी फंगी का तो एसोसिएशन है, बट यहाँ पे एस ओ टू को इंडिकेटर करने का तो कोई काम नहीं बता रहा, तो आपका ऑप्शन ए बिल्कुल गलत है। Second option grow faster than others, ये दूसरों से ग्रो होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। Are sensitive to S O two, ये एस ओ टू के सेंसिटिव होते हैं, तो आपका यहाँ से ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। जो लाइकन्स है वो सल्फर डाइऑक्साइड का सेंसिटिव है और वहाँ पे वो ग्रो नहीं होते हैं। तो आपने देखें लाइकन्स के बहुत सारे क्वेश्चंस हमें देखने को मिले इसके अंदर। लाइकन आपका एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और वायरस भी आपका एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आप देख रहे हो इनके अंदर इन टॉपिक से आपको हर साल एक या दो क्वेश्चंस देखने को हमें मिलते हैं। एक क्वेश्चन तो आप, एक क्वेश्चन तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा लाइकन Viruses वगैरह से। तो आपका आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन जो मैंने कवर कराए वीडियो के अंदर वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इसी तरीके के क्वेश्चंस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएँ आपको कौन से सेशन के कौन से चैप्टर के आपको क्वेश्चंस की नीड है। इसके साथ साथ आप हमारे Instagram चैनल को फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे मैं डेली, अ, क्विज प्रैक्टिस के लिए डालता रहता हूँ। आप वहाँ पे जाइए, उसे फॉलो कीजिए और फॉलो करने के बाद में वहाँ पे आपको अच्छी अच्छी पोस्ट और आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे डेली प्रैक्टिस के लिए।